नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE. मित्रों, नोक झोंक किस रिश्ते में नहीं होती? कौन सा ऐसा रिश्ता है जिसमें लड़ाई झगड़े नहीं होते? जितने भी रिश्ते प्रेम से जुड़े हुए हैं, प्यार से जुड़े हुए हैं, pati_patni का रिश्ता हो, premi_premika का रिश्ता हो, भाई बहन हो या कोई मित्र हो, जहाँ पर प्यार है वहाँ टकरार भी है। नोक झोंक तो चलती रहती है और चलती ही रहेगी, परंतु कभी-कभार ऐसी कुछ समस्याएं हमारे संबंधों के बीच आ जाती हैं, चाहे एक से नक्षत्रों का खेल कह लीजिए या बुरा वक्त। कभी-कभी अपना कोई खुद से दूर जाने लगता है, खुद से ही अलग होने लगता है। अब वजह चाहे कुछ भी हो, कोई किसी और के आकर्षण में आ सकता है, कोई और उसे ज़्यादा भाने लगता है और आपका रिश्ता, आपका संबंध खराब होने लगता है। कभी-कभार लड़ाई झगड़े इस हद तक पहुंच जाते हैं कि सामने वाला आपसे बात करना भी बंद कर देता है। मित्रों, ऐसी समस्या के समाधान के लिए एक बहुत ही शक्तिशाली उपाय आज हम आपको बताएंगे हमारी इस वीडियो के माध्यम से, जो कपूर के द्वारा होता है। बड़ा सरल उपाय है, ध्यानपूर्वक अंत तक वीडियो को सुनें, आपको अवश्य आपके संबंध को सुधारने में लाभ मिलेगा। क्या करना है आपने? रोज रात के समय जब भी सोएं, उस समय अपने तकिए के नीचे या आपका गद्दा हुआ, अगर आप तकिया इस्तेमाल नहीं करते उसके नीचे आपने एक कपूर रख देनी है, सिर्फ एक कपूर। और कपूर जब तकिए के नीचे रखकर सोएं, उस समय एक बार उस व्यक्ति को जिसके लिए भी आप ये उपाय कर रहे हैं उसे स्मरण करें, उसे ध्यान करें, पूरे एकाग्रचित्त होकर। आपने क्या करना है, उसके बाद एक mantr का लेटे लेटे उच्चारण करना है। बिस्तर पर लेटे लेटे ही आप एक mantr उच्चारित करेंगे। इस mantr को आपने पांच बार बोलना है। और ये उपाय मित्रों बता दें, आपने पांच दिन लगातार ऐसा ही करना है। अब किस प्रकार से इस क्रिया को आप पूर्ण करेंगे? तकिए के नीचे आपने कपूर रखा, आप सोए और उसके बाद पांच बार जो mantr आपने बोलना है वो वीडियो में स्क्रीन पर आपके सामने दिखाया गया है। बड़ा सरल सा mantr है, पहले से आप याद कर लेंगे। ओम श्रीम परिणाय अमुक वश्य, ओम श्रीम परिणाय अमुक वश्य। अमुक के स्थान पर आप उस व्यक्ति का नाम लेंगे जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं। मुख्य नाम जो पहला नाम होता है वही आपने यहाँ पर लेना है। पांच बार mantr को उच्चारित करने के बाद आपने कुछ भी नहीं करना है, आप सो जाएं। अगर आपका पानी पीने का दिल करे आप पी सकते हैं।
सुबह जब आप उठेंगे, इस कपूर को आप उस स्थान से निकाल लें। आप इसे किसी कटोरी आदि में रख लें, संभाल लें, किसी कागज़ में लपेट लें। स्नान के पश्चात आप इस कपूर को जला दें। घर के भीतर ही आप इसे कहीं भी रखकर आराम से जला दें। ये कार्य आपने पाँच दिन करना है। यहाँ आपने ये कार्य पाँच दिन कर लिया, वहाँ उस व्यक्ति से आप खुद देखेंगे आपके संबंध, आपके रिश्ते सुधरने लग जाएंगे, जिससे भी खराब है। पुरुष स्त्री कोई भी किसी के लिए भी उपाय कर सकता है। निसंकोच उपाय को करें और ध्यानपूर्वक करें, एकाग्रचित्त होकर करें और आप देखें किस प्रकार से आपका ये संबंध, आपका ये रिश्ता हमेशा के लिए सुधर जाएगा। मित्रों, उपाय को शुरू करने का जो समय आपका रहेगा वो रहेगा सोमवार का। मंडे के दिन इस उपाय को आप शुरू करेंगे और शुक्रवार को इस उपाय को आप खत्म करेंगे। शनिवार के दिन आपने सुबह इसे आखिरी बार जलाना है और यहीं आपका ये उपाय समाप्त भी हो जाएगा। मित्रों, आशा करते हैं उपाय आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आई हो, उपाय आपको पसंद आया हो, तो एक लाइक अवश्य करें, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य आपके मित्रगण कोई अगर इस प्रकार की परेशानी से जूझ रहे हैं तो उनकी ये समस्याएं समाप्त हो जाए। अब अनुमति दें मित्रों, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक ऐसे ही बहुत ही सरल परंतु शक्तिशाली उपाय के साथ। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।